असलाम अलेकुम एक और लेक्चर के साथ हम लोग खासिर हैं आज हम लोग जो है लीस्ट प्यूठी पर काम करें गे लीस्ट प्यू अंड्रोइड में के सिरीट करेंग , तो लीस्ट प्यूठी डेमों के नाम से अमएंग बाता चिए है में, अजडिक और रूट प्रुचटल ठीक है, ListView is a group that display a list of scrollable items, the list items are automatically inserted to list using an adapter that pulls content from source such as, ठीक है, यह क्या करेगा कि एक error adapter यूज़ करके आपके contents लिस्ट व्यू के अंदर पेस्ट कर देगा, यह आप देख सकते हैं के different types की list available हैं, गूगल पे, ठीक है, लिस्ट व्यू की मतल से हम लोग यह चीज़ें कर देख सकते ह हैं, list of contacts, ठीक है, list of items, list of cities, something like this, ठीक है जी, यहाँ पे हमारा project क्रिएट हो रहा है, इसके लिए हम लोग collections का type यूज़ करेंगे, error list, ठीक है, error list in java, बहुत ही simple सी class है, error list, extend कर दिए, abstract list and implement the list interface, ठीक है, so create करने का बहुत ही असान तरीक का है, खैर इसको छोड़ते हैं, हम लोग अपने ही lecture में cover कर लेंगे, किस तरीके से होगा, तो list list view बहुत ही काम की चीज़ है, most of the times, आपके projects के अंदर यूज़ होती है, तो इसको carefully आप लोग learn कीजिएगा, किस तरीके से इसको हम लोग यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि यह आपके most of the time, यूज़ में आईगी, और इसके अंदर जो हम लोग array doctor यूज़ करेंगे, वो भी बहुत से different views, like spinner, spinner basically क्या है, कि आपका एक drop down में नहीं होए, उसके अंदर आपका array doctor यूज़ होता है, ठीके तो array doctor बटी काम की चीज़ है, array doctor actually क्या होता है, कि वह आपकी data को लेता है, पुछ था है, और वो array doctor बना लेता है, वो क्या करता है, कि आपका data ले ले लेता है, उसको bind कर लेता है, and then क्या करता है, कि हम list view को assign कर देते हैं, इस सारे चीज़े हम आज करेंगे, so keep watching, यहाँ पर हमारा project create होगी है, इसको हम project view में ले आते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको पता है, एप एप के अंदर src में जाना है, और main में जाना है, और इस test वाले को हमने delete कर देना है, क्यूंकि यह testing purpose के लिए होता है, हमारे किसी काम का नहीं है, जैसा कि हम आज तक करते हुए आए हैं, और हमारे resources में आ जाएंगे, layout में आ जाएंगे, एक activity automatically create हो जाती है, कि हमने उसको select किया था, उसको हम double click करके open कर लेते हैं, उसका design view आ जाएगा, ठीक है, उसके अंदर हम लोग जो है, एक list view का view जो है, drag and drop कर लेंगे, आपको जो है, containers के अंदर, I think, list view यह मिख जाएगा, तो इसको हम drag कर लेंगे, भी हमारा view render हो जाए, Android Studio Coversion 1.2.2 है मेरे पास, इसकी update available है, 2.0 तक आग चुका है, Android Studio को आप update कर सकते हैं, अगर नहीं हैं, Android को अच्छे से अगर Java पे आप लोग करना चाहते हैं तो मैं आप लोग को suggestion दोगा, थोड़ी वो जावा जो है साथ साथ आप study करते चाहें, आप लिस जावा के अंदर चुका कलेक्शन से यूज हो रहे हैं और जावा के अंदर अनॉनमियस इंडर किलासेज का concept जो है, इनको आप study कर लें, हम लोग जावा की साइट पर नहीं चा सकते हैं कि हम दोगों Android का session start किया है, तो यह आप लोगों को खुछ से cover करना होगा, अगर आप चाहते हैं कि अच्छे से as usual rendering problem, तो इसका solution यह कि हम theme difference lag कर लेंगे, आज वेरा system बहुत ही slow चल रहा है, ठीक है जी हमारा view ready है, यहां पर हम लोग इसको delete कर देते हैं और container में से अपना list view एक उता के drag कर लेते हैं, और इसको full width देते हैं, full height में already है, ठीक है जी, इसको save कर लेते हैं, इसको हम id list view assign vv अपने java code में आ जाते हैं, और यहां पर हम देंगे list view को hand shaking करा लेंगे java code के साथ, find view id ठीक है जी हमने कर लिया इसके बाद हम इस class पर import कर लेंगे इसके बाद हम इस class पर इंपोर्ट कर लेंगे, कास्टिंग करेंगे, यह हमने कास्टिंग कर ली, अब इसके बाद हम जावा कलेक्शन स्यूज करते वे list of string की एक array list बनाएंगे, ठीक है जी, स्टिंग की एक लिस्ट बना लेते हैं और इसमें हम elements set कर लेंगे, स्टिंग डेटा टाइब के, कंट्रोल, कॉपी, कॉपी, पेस्ट पेस्ट पेस्ट, यह हमारे पास एक डेटा सोर्स अवैलिबल हो गई है, हमने एक सिटी के लेस्ट बना लिए, उसके बाद एक array डॉप्टर बनाएंगे, को भी स्टिंग टाइब का होगा, जैसा के मैंने आप बताया था, एरे डॉप्टर में एक्चली ओडेटा पाइंट करने का काम आ रहा होता है, हम इसको कॉंटेक्स बताएंगे, ठीक है, उसके बाद हम उसको व्यू बताएंगे किस तरह की चाहिए, हमारा लिस्ट व्यू और उसके बाद हम डेटा सोर्स बताएंगे उसको, ठीक है यह एरे डॉक्टर एडी है, अब हम क्या करेंगे सिंप्ली अपने लिस्ट व्यू में सैटर डॉप्टर कर लेंगे और जो डॉप्टर कमने आपचेट बनाये था उसको हम पिनिशलाइस करा देंगे और उसके बाद हम अपनी अप्लिकेशन को रन कर लेंगे अच्छ कि की हईएगे हमारा वेड़ डिवास अब तक सर्च कर रहा है तो मैं आप लोगों बताता चलो हमने किया क्या है XML के अंदर हमने एक ListView का View रख है, उसकी ID हमारे पास ListView थी, पिर हम Java Code में आने के बाद, हमने एक ListView का Object बना लिया है, अपने View की Hand Shaking करा लिया, Java Code के साथ, उसके बाद मैंने एक Error List String Type की Create की है, जो कि इस वक एमटी है, उसमें मैंने चार डेटा एड की हैं, कराची लाहुर इस्लाहववद की शावर, उसके बाद मैंने क्या की है कि एक एर अडॉप्टर बना है, स्ट्रिंग टाइप का, उसके अंदर मैंने अपना कॉंटेक्स्ट बनाया है, कि मैं इसी एक्टिविटी का व्लियू, यूज करना चाहरा हूँ, उसके बाद एक लेयाउट बनाया है, स डेटा शो हो जाएगा जी हाँ तो यह आप देख सकते हैं कि हमारी यह लिस्ट व्यू रेड़ी है इसके अंदर चार एलिमेंट्स पड़े में कराची लाहूर इसलामवाद इसे दीगे से में इसमें फर्दर एड़ कर देता हूँ देता धूरी लेड़ लेड़ा हो जाना तो यह हमारे पास एड़ काईडर हो जाएंगे हमारी लिस्ट व्यू के अंदर सिम्बल सा लेक् fifteen है जिसके अंदर हम लिस्ट व्यू के अंदर एड़ेडर काईट्स कि मदब के अंदर को सैट करवाने है एरे डॉक्टर की मदद से हमारी अप्लिकेशन रून हो रही है अब आप देख सकते के और फर्दर जो हमने आइटम्स यूज किये थे वो इसके अंदर एड़ हो गए है तो इन्शालला हम लोग टैक्स लेक्टर के साथ भी राजी होंगे कुछ नई चीज़ों के साथ तब तक आप प्रैक्टिस की दिये